आलू मटर की सब्ज़ी तो आपने कई बार बनाई होगी और कई बार खाई भी होगी, लेकिन आज जो मैं आलू मटर की सब्ज़ी बनाने का ऐसा तरीका शेयर करूँगी कि शायद ही आज से पहले आपने कभी बनाया होगा। ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनकर तैयार होती है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू ले लिया था, उसका मैंने छिलका निकाल लिया है। अब क्या करना है, एक बाउल ले लेते उसमें पानी निकाल कर आप आलू को ग्रेटर से ग्रेट कर लीजिए। सिर्फ दो कच्चे आलू से बहुत ही स्वादिष्ट हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार होगी फ्रेंड। तो वीडियो को बिना स्किप कीजिए पूरा देखते ज़रूर रहिएगा। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मैंने ग्रेटर से कर लिया है। अब यहाँ पे पानी को हम अच्छे से दो से तीन में वॉश कर लेंगे ताकि इसका जो भी स्टार्च है निकल जाए, हमारे आलू ब्लैक बिल्कुल भी ना पड़े। तो एक कप मैंने वटाना ले लिया है, लगभग सौ ग्राम है। इसे मिक्सी के जार में हम डाल देते हैं। इसी के अकॉर्डिंग तीन से चार कली लहसुन डाल दीजिए और एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल दीजिए। मिक्सी के जार में अब इसे हम ग्राइंड कर लेते हैं। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से हमारा पेस्ट तैयार हो चुका है। इसे हम बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और ट्रांसफ़र करने के बाद इसमें हम डाल देते हैं जो कच्चे आलू को मैंने ग्रेटर से ग्रेट करके रखा था ना, उसे ऐड कर देंगे। साथ ही इसमें हम डाल देते हैं, इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच इसमें हम डाल देते हैं धनिया पाउडर। साथ ही उसी के अकॉर्डिंग डाल देंगे आधा चम्मच थोड़ा सा गरम मसाला, उससे कम रहेगा तो चल जाएगा, ज़्यादा नहीं डालना। और आधा चम्मच इसमें हम डाल देते हैं अमचूर का पाउडर। जी हाँ फ्रेंड्स, साथ ही इसमें हम बेसन को ऐड करेंगे। अब बेसन ऐड करने के बाद इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो देख सकते हैं काफ़ी परफेक्ट ये बाइंडिंग तैयार होती है। इसमें थोड़ा सा नमक फ्लेवर के लिए हम बाद में डालेंगे फ्रेंड, अभी इसे हमें ऐसे ही रख देना है। नमक डाल देंगे तो ये बिल्कुल भी गीला हो जाएगा, इसलिए बिना नमक डाले इसे हमें साइड में ऐसे ही छोड़ देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए मैंने उसी मिक्सर के जार में एक मीडियम साइज़ का टमाटो ले लिया है और टमाटो को हम मिक्सी के जार में अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से ये ग्राइंड हो रहा है और बिल्कुल फाइन सा पेस्ट तैयार हो गया। कढ़ाई रखने के बाद उसी कढ़ाई में हम तीन से चार चम्मच ऑयल डाल देंगे। ऑयल जब हमारा गर्म हो जाए तो उसमें हम डाल देते हैं कुछ फ्लेवर के लिए मसाले। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा, आधा चम्मच जीरा, एक तेज पत्ता ले लिया है। अच्छे से भून जाए तो इसमें दो मीडियम साइज़ को मैंने आनियों को चॉप कर लिया है, उसे भी ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स करते रहेंगे लगभग एक से दो मिनट के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से हमारा पेस्ट जो टमाटो की प्यूरी का तैयार हो चुका था और गोल्डन ब्राउन हो चुका है ऑनियन। अब इसमें हम डाल देते हैं पेस्ट को। दोनों को हमें काफ़ी अच्छे से मिक्स कर लेना है और जब अच्छे से ये मिक्स हो जाए तो अच्छे से तेल ये एब्जॉर्ब होने लगेगी, तभी समझ लीजिए आपकी सब्ज़ी बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार होगी। यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से तैयार हो चुका है हमारी सब्ज़ी। इसमें हम ऐड कर देते हैं आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच इसमें हम डाल देते हैं धनिया पाउडर। साथ ही इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच अमचूर का पाउडर और आधा चम्मच डाल देंगे हम काश्मीरी मिर्च पाउडर, क्योंकि तीखा मैंने पहले से एब्जॉर्ब किया था फ्रेंड, इसीलिए मैंने ज़्यादा अभी नहीं डाला है, क्योंकि मेरे घर में तो कोई भी तीखा बिल्कुल पसंद नहीं करता। अब इसे क्या करेंगे हम अच्छे से मिक्स करके ढक कर इसे दो से तीन मिनट के लिए कुक कर लेंगे। दो से तीन मिनट बाद मैं पानी डालूँगी।
यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग आप पानी ले सकते हैं, कम या ज़्यादा। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक कटोरी भरकर पानी को ऐड कर लिया है। अब अच्छे से हमारा ग्रेवी ताकि इसमें अकॉर्डिंग मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे दे सकते हैं, इसमें हम डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक। तो नमक मैंने इसमें डेढ़ चम्मच यूज़ किया है। आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। मैंने छोटे चम्मच से किया था। अब इसे क्या करेंगे, ढककर साइड में रख देते हैं। यहाँ पे देखिए हमारा पेस्ट बिल्कुल अच्छे से परफेक्ट तैयार भी हो चुका है। अब क्या करेंगे, इसमें हम डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक। तो आधा चम्मच मैंने नमक का यूज़ किया है। साथ ही इसमें हम डाल देते हैं हरा धनिया। आप हरा धनिया चाहे तो पीस सकते हैं फ्रेंड मिक्सी के जार में जब भी इसको हम पीस के तैयार करते हैं। तो मैं भूल गई थी तो मैं यहाँ पे हरा धनिया को कट करके डाल दे रही हूँ। अब अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे तो दे सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब फटाफट हम इसे टिक्की के शेप में तैयार कर लेंगे। तो क्या करेंगे, हाथों में हम थोड़ा सा ऑयल लगा लेते हैं। ऑयल लगाने के बाद इसे हाथों में लेने के बाद देख सकते हैं इसी तरीके से टिक्की के शेप में हमें तैयार कर लेना है। तो यहाँ पे दे सकते हैं इसी तरीके से आपको तैयार कर लेना है। अब गैस के फ्लेम पे मैंने यहाँ पे ऑयल रख दिया है। ऑयल हमारा जब अच्छे से गर्म हो जाए इसमें हम फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम डाल के इसी तरीके से जितना भी अकॉर्डिंग इसमें आ सके हम अच्छे से सबको फ्राई कर लेंगे। तो बहुत ही टेस्टी और परफेक्ट सब्ज़ी बनकर तैयार होती है फ्रेंड। घर में जब भी आपका ये चटपटा सा कुछ सब्ज़ी बनाने का मन करे तो आप झटपट से ऐसी रेसिपी बना सकते हैं जिसे आज से पहले आपने कभी नहीं बनाया होगा। बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी ये बनकर तैयार होती है। आप मेरी रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, तभी आपको पता चल पाएगा कि रेसिपी आपकी कितनी चटपटी बनकर तैयार होगी। इसे अलटते पलटते हुए हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से ये फ्राई हो चुका है। अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर देती हूँ और इनको सबको निकाल देती हूँ प्लेट में। तो देख सकते हैं मैंने सारे इसी तरीके से निकाल के तैयार कर लिया है। तो अब क्या करेंगे, हमारी सब्जी को देखिए अच्छे से हमारे बॉयल आ चुकी है। सात दो से तीन मिनट हो चुके थे। यहाँ पे देख सकते हैं हमारी सब्जी की ग्रेवी काफ़ी अच्छे से पक चुकी है। और इसमें क्या करेंगे, हम सारी टिक्कियों को डाल देंगे। तो ये गर्म रहेगी फिर भी चल जाएगा फ्रेंड, लेकिन डालने के बाद इसे हमें ज़्यादा कुक नहीं करना है। साथ ही इसमें हम डाल देते हैं आधा चम्मच गरम मसाला का पाउडर। अब डालने के बाद फ्रेंड इसे हम लगभग दो से तीन मिनट के लिए कुक होने के लिए रख देंगे। लो फ्लेम पे, ज़्यादा हाई फ्लेम पे आपको बिल्कुल नहीं रखना है। यहाँ पे देख सकते हैं दो मिनट के बाद मैं यहाँ पे चेक कर रही हूँ, बिल्कुल अच्छे से ग्रेवी हमारी सब्जी बनकर तैयार हो गई है। इसमें आप कम ज़्यादा अपने ग्रेवी के अकॉर्डिंग पानी डाल सकते हैं फ्रेंड। यहाँ पे दे सकते हैं अभी ये 10 मिनट ढकने के बाद काफ़ी अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेता है पानी और बहुत ही अच्छे से हमारी सब्जी बनकर तैयार हो जाती है। तो दे सकते हैं ये गैस का फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है। इसके ऊपर थोड़ा सा हरा धनिया डाल देती हूँ। तो देख सकते हैं कितनी टेस्टी हमारी सब्जी बनकर तैयार हुई है। इसी की तरह एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही टेस्टी हमारी सब्जी ये बनकर तैयार होती है। तो 10 मिनट बाद मैं आपको दिखा दे रही हूँ, देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से हमारी सब्जी ग्रेवी बन चुकी है। आप देख सकते हैं इसका कलर टेक्सचर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुई थी। चलिए इसे मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ। तो देख सकते हैं कितनी टेस्टी हमारी सब्जी झटपट बनकर तैयार हो गई है।
एक बार मेरे तरीके से बिल्कुल नई रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, यकीन मानिए आपको ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी हो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।